दोस्तों, अगर आपका लक्ष्य विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो आपको UGC NET का एग्जाम क्वालिफाई करना होगा। हम आपके लिए लाए हैं UGC NET Economics के दो कोर्सेज, जिसमें आपको 100 प्लस वीडियो के अलावा chapter wise notes, test series और पास ईयर के क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। इसके लिए आपको हमारी application Vishnu ECONOMICS SCHOOL download करनी होगी। वहां पर आपको UGC NET, PGT economics, assistant professor, UPSC economics optional आदि 250 से अधिक कोर्सेज मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप फ्री नोट्स डाउनलोड करना चाहें तो हमारे एप्लीकेशन के स्टडी मटेरियल में फ्री नोट्स डाउनलोड का भी ऑप्शन है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हम आप बच्चों को UGC NET का पूरा का पूरा कोर्स तैयार करा रहे हैं। इसी में हम आप बच्चों को public economics पढ़ा रहे हैं और अब हम public economics के लेसन नंबर 6 पे आ गए। लेसन नंबर 6 जो कि आपके UGC NET के सिलेबस के अकॉर्डिंग हमने तैयार किया हुआ है, उसका नाम है the government budget and budget multiplier. तो बेसिकली गवर्नमेंट बजट में यहाँ पर हम यूनियन बजट के बारे में पढ़ रहे हैं, यानी कि बजट क्या होता है, कौन कौन से इसके क्लासिफिकेशन है, ये भी आपको पढ़ना है। बजट के क्या ऑब्जेक्टिव है, आखिरकार गवर्नमेंट बजट से किस पर्पस को दूर करती है। इसके अलावा आपको बजट सरप्लस यानी कि किस तरीके की बजट होती है, पूरा का पूरा एक तरीके का जो बजट का इंफ्रास्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर है, सॉरी स्ट्रक्चर है, वो तैयार करना है आप बच्चों को एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके अलावा ये देखिए, ये बजट के आ, हमारी रिसीप्ट्स एंड कैपिटल है, ये आपको कवर करना है, ठीक है जी। सोर्स ऑफ कैपिटल रिसीप्ट्स क्या है, सोर्स ऑफ रेवेन्यू रिसीप्ट्स क्या है, source of public revenue expenditure क्या है, किस किस चीज़ पे खर्चा करते हैं, वो सब आपको देखिए डिटेल में पढ़ना है। ये सब हम आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कराएंगे। आप जो जो देख रहे हैं वो सब कुछ हमारे कोर्स के अंदर आपको मिलेगा, एप्लीकेशन के अंदर आपको मिलेगा। यूट्यूब पे भी काफी सारी वीडियो आपको playlist में मिलेंगी। क्लासिफिकेशन ऑफ टैक्सेशन, यानी कि टैक्सेशन के क्या क्या क्लासिफिकेशन है, single tax, multiple tax, proportional tax, progressive tax, regressive tax, degressive tax, ad valorem tax, specific tax, direct tax, indirect tax, तमाम तरीके के जो टैक्सेस के क्लासिफिकेशन है वो सब आपको कवर किए जाएंगे, करवाए जाएंगे। ओके, इसके अलावा मेरिट क्या है डायरेक्ट टैक्स के, डीमेरिट क्या है डायरेक्ट टैक्स के, इनडायरेक्ट टैक्स के मेरिट क्या है, indirect tax D, indirect tax के डीमेरिट्स क्या है, पब्लिक एक्सपेंडिचर क्या होता है, किस तरीके से पब्लिक एक्सपेंडिचर किया जाता है, क्लासिफिकेशन तो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। इसके अलावा बजट डेफिसिट क्या होता है ये भी आपको पढ़ना है। बजट डेफिसिट में रेवेन्यू डेफिसिट होता है, फिस्कल डेफिसिट होता है, इसके अलावा प्राइमरी डेफिसिट होता है। ये सब के क्या इंपैक्ट होंगे, क्या होता है, इनके न्यूमेरिकल्स किस तरीके से सॉल्व कर सकते हो आप। इसके अलावा इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट कैसे निकालते हैं और मोनेटाइज फिस्कल डेफिसिट किस तरीके से निकलता है। तो ये सब कुछ आपको कवर करना है बच्चों अपने, आप एक तरीके से कह सकते हो सिलेबस में, तभी जाकर आपका सिलेबस अच्छी तरीके से कवर होगा। हम आपको एमसीक्यू क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व कराएंगे, लेकिन पहले आप एक बार सिलेबस कवर कर लें जिससे कि आपके लिए एमसीक्यू क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना आसान रहे। इसके अलावा टाइप ऑफ बजट भी क्या होती है, बैलेंस बजट होता है, अनबैलेंस बजट होता है, सरप्लस बजट होता है, ये सब कुछ आपको कवर करना है। इसके अलावा और भी कई तरीके हैं, जैसे जैसे ट्रेडिशनल बजट होता है, परफॉर्मेंस बजट होता है, जीरो बेस्ड बजट होता है, आउटकम बजट होता है, जेंडर बजट होता है, इन सबको भी हम आपको डिफाइन करेंगे।
Multiplier में आपको पढ़ना है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर Multiplier, इसके अलावा tax multiplier and budget expenditure multiplier. हालांकि हमने यहाँ पे केवल गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर Multiplier किया हुआ है अभी, अच्छा टैक्स Multiplier भी किया हुआ है, ठीक है। तो ये सब कुछ आपको कवर करना है। इसके अलावा एक बैलेंस budget multiplier भी होता है, तो ये सब कुछ आपको कवर करना है। और मैं आपको ये भी बता देता हूं कि अगर आप हम जैसे पढ़ा रहे हैं अगर उस तरीके से सिस्टमेटिकल तरीके से पढ़ोगे तो आपका जरूर UGC NET का एग्जाम क्वालिफाई होगा। और मेरी अभी से आपको शुभकामनाएं दोस्तों। इस वीडियो में इतना ही। अगली क्लास से हम इसके जो टॉपिक्स हैं यानी कि जो वीडियोस हैं वो हम कवर करेंगे और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको सारी की सारी वीडियोस अच्छी तरीके से समझ में आएंगी। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.